नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। मैं Rahul Parcha Bhartiya आज फिर आप लोगों के बीच में आया हूँ एक विषय पर बात करने के लिए। विषय आपने पढ़ ही लिया होगा। एक ही चीज़ आपको कामयाब भी बना सकती है और नाकामयाब भी। वो आप पे डिपेंड करता है कि आप कामयाब होते हैं या नाकामयाब होते हैं, क्या सीखते हैं उस चीज़ से। एक ही घटना, एक ही घटना से कोई अच्छा भी बन जाता है, कोई बुरा भी बन जाता है। ये आपके नज़रिए का फ़र्क है, आपके सोचने का फ़र्क है। बस एक ही चीज़, एक घटना, कुछ भी कोई एक चीज़ आपको पूरी तरह बर्बाद भी कर सकती है और कामयाबी की बुलंदी तक भी पहुंचा सकती है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कोई एक चीज़ जो है जो आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव लेकर आती है। एक कोई घटना, एक कोई व्यक्ति, कुछ भी हो सकता है। मैं आज एग्जाम्पल देकर आपको बताऊंगा कि क्या ऐसा होता है जो हमारी ज़िंदगी में बदलाव होता है, क्या ऐसा देखें हम लोग जिससे हमारा नज़रिया कुछ चेंज हो चीज़ों को समझने का, देखने का। दोस्तों, आप सिर्फ थोड़ा सा समय अपने लिए निकाल लीजिए और ध्यान से मेरी बातों को सुनिएगा। आज मैं बताने वाला हूँ, हम इतिहास में जाएंगे। आज इतिहास की एक घटना याद आ रही है मुझे, जिस पे हमारा नज़रिया आप खुद भी देखेंगे, खुद भी समझेंगे चीज़ों को और महसूस करेंगे कि हाँ, एक ही घटना दो दो लोगों में अलग-अलग इंप्रेशन डालती है। आपने सुना होगा गुरु द्रोणाचार्य के बारे में। वो अपने शिष्यों को शिक्षा दे रहे थे, तो उन्होंने एक दिन युधिष्ठिर को और दुर्योधन को, दोनों को बुलाया और दोनों को एक काम दिया। युधिष्ठिर से कहा कि तुम जाओ, हर जगह घूमो, तुम्हारे पास दो दिन का समय है, देखो और मुझे बताओ कि कौन है बुराई, बुराई देखकर बताओ कितने लोग दुनिया में बुरे हैं, हमारे आसपास, समाज में, गांव में कितने लोग हैं, ऐसा कोई डाटा बनाकर दो मुझे। और दुर्योधन को कहा तुम जाओ और ये देखो कि इस हमारे आसपास, समाज में, गांव में, हमारे राज्य में कौन ऐसा व्यक्ति है जो बहुत अच्छा हो, बहुत समझदार हो, दयालु हो। ऐसा लोगों को एक लिस्ट बनाओ और मुझे दो, एक डाटा बनाकर दो। दोनों गए, दोनों को दो दिन का समय था और दोनों ही बहुत अच्छे शिष्य भी थे। दोनों गए। युधिष्ठिर ने देखा कि समाज में हर कोई अपने अपने काम में व्यस्त है, कोई अगर पिया हुआ भी है, मदिरा पान करते थे पहले, कोई लड़ाई झगड़ा करते थे, कुछ गलत काम भी करते थे, ऐसा नहीं है कि गलत काम अभी होने शुरू हुए हैं कलयुग में। अच्छे बुरे लोग हर समय हर समाज में रहे हैं। युगों का इससे कोई लेना देना नहीं है। जिसकी प्रवृत्ति जैसी होती है वो वैसे ही कार्य करता है। तो उस समय में भी ऐसे ही लोग थे, कुछ बुरे लोगों को भी देखा और आ गए गुरु जी के पास। दुर्योधन ने भी यही सब कुछ देखा और घूम घाम के सारी रिपोर्ट तैयार करके आए गुरु द्रोणाचार्य के पास। दो दिन बाद जब उनकी मुलाकात हुई तो गुरुजी ने पूछा, हाँ युधिष्ठिर बताओ, तुम्हें क्या कोई हमारे राज्य में बुरा व्यक्ति मिला जो सबसे बेकार हो, खराब हो? तो उसने बताया, गुरुजी मुझे तो कोई ऐसा बुरा मिला ही नहीं। कुछ लोग मदिरा पान कर रहे थे और मदिरा ज़्यादा पी ली तो वहीं पे लेट गए, कोई उनकी सुध लेने वाला नहीं था, कोई इधर पड़ा था, कोई उधर पड़ा था। तो मैंने देखा ये तो सच्चाई है जीवन की, जैसा कर्म करोगे वैसा फल मिलेगा। तो ये गलत काम कर रहे हैं तो ऐसा नहीं करना चाहिए। बुरे नहीं है, लेकिन उससे उन्होंने कुछ सीख ली। वैसे ही दुर्योधन से भी उन्होंने पूछा कि दुर्योधन तुम बताओ, फिर तो तुम्हें सारे लोग अच्छे ही मिले होंगे। तो दुर्योधन ने कहा, नहीं गुरुजी, मुझे तो कोई भी अच्छा व्यक्ति नहीं मिला, हर किसी में कोई ना कोई बुराई है, हर कोई अपने अपना मतलब से ही रहता है, अपना मतलब ही, दुनिया पूरी मतलब ही हो गई है, अपने मतलब से मतलब रखते हैं। अगर किसी को कोई परेशानी है तो है, अपना काम पहले होना चाहिए। उसने उस नज़रिए से देखा सब चीज़ों को। दोस्तों, इस घटना से गुरु द्रोणाचार्य ने समझा कि इन दोनों का जो नज़रिया है चीज़ों को देखने का, जैसा व्यक्ति खुद होता है वो वैसी ही चीज़ों को देखता है, उसे वैसी ही चीज़ें दिखाई देती हैं। अगर दुर्योधन बुरा था तो उसे समाज में बुराई ही दिखाई दे रही थी। युधिष्ठिर अच्छा आदमी था, एक अच्छा व्यक्ति था, समझदार था, धैर्य रखता था हर चीज़ में, बुराई से परे रहता था, तो उसे सब लोग अच्छे अच्छे दिखे, उसने बुराई में भी अच्छाई ढूंढ ली। इसी तरह से जो व्यक्ति कामयाब होना चाहते हैं वो कुछ ना कुछ हर एक जिंदगी, हर एक व्यक्ति की जिंदगी में कोई ना कोई एक घटना ऐसी होती है जिससे वो सीख ले सकता है। एक कहानी मैं और बता देता हूं आपको। एक घर में दो भाई रहते थे, लेकिन उसके पिताजी बहुत पीने खाने वाले थे, लड़ाई झगड़ा करते थे, मारपीट करते थे।
डेली का उनके घर में यही सब कुछ रहता था। उन दोनों भाइयों में से जो बड़ा वाला भाई था वो ना शराब पीता था, ना नशा करता था और ना ही कोई ऐसा बुरा काम करता था जिससे उस पर कोई उंगली उठा दे। छोटा भाई उसी घर में रहने वाला, वो नशा भी करता था, शराब भी पीता था, हर वो गलत काम करता था जिससे उसको कोई भी उंगली उठा दे कि ये गलत आदमी है। एक दिन एक व्यक्ति ने उन दोनों भाइयों से ही पूछा, पहले छोटे वाले से पूछा, भाई तेरा बड़ा भाई तो ऐसा नहीं है, तू ऐसा कैसे हो गया, तू इतना बिगड़ कैसे गया? तो उसने बताया, मेरे पिताजी शराब पीते थे, नशा करते थे, हर गलत काम करते थे, मैंने देखा मैं वैसा बन गया। तो बड़े वाले से पूछा, बड़े वाले ने बताया कि मेरे पिताजी शराब पीते थे और नशा करते थे, हर गलत काम करते थे, लेकिन मैंने वो देखा और मैं नहीं बिगड़ा, मुझे समझ आ गया ये कि गलत काम है, ऐसा नहीं करना है, अगर मैं भी ऐसा ही करूँगा तो मैं भी ऐसा ही बन जाऊँगा, हर कोई मुझ पर उंगली उठाएगा, सवाल उठाएगा। हमारा नज़रिया, हमारा नज़रिया है जो ये तय करता है चीज़ों को देखने का कि हम क्या करने वाले हैं ज़िंदगी में, हम कामयाब होने वाले हैं या नाकामयाब होने वाले हैं। अब ये आप पे डिपेंड करता है कि आप किस दिशा में आगे बढ़ने वाले हैं, कामयाब होने वाले लोगों की दिशा में आगे बढ़ने वाले हैं या नाकामयाब होने वाले लोगों की दिशा में आगे बढ़ने वाले हैं, ये आप पर डिपेंड करता है। दोस्तों, एक ही चीज़ इंसान को मोटिवेट भी कर सकती है और डिमोटिवेट भी कर सकती है किसी भी काम को करने के लिए। बस आप एक बार देख लीजिए और समझ लीजिए। जब भी कोई काम, कोई गलत काम करने जाएंगे, अपने आप को सिर्फ दो मिनट का समय दें सोचने के लिए कि क्या आपको वो काम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। उसके प्लस और माइनस समझने के लिए सिर्फ दो ही मिनट काफ़ी है, बहुत ज़्यादा समय नहीं चाहिए होता। हर इंसान समझदार है, अपना अच्छा और बुरा हर इंसान समझता है। बस दो मिनट, अपनी ज़िंदगी के दो मिनट अपने आप को दे लेना, और मुझे लगता है कि आप लोग भी कामयाब हो सकते हो। तो अपना नज़रिया बदलो, नज़रिया बदले की, बदलने की ज़रूरत है। नज़रा, नज़रिया बदल देंगे तो सब कुछ बदल जाएगा। मुझे लगता है आज के लिए इतना काफ़ी है। जय हिंद। जय।